हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे अमिताभ बच्चन सर की फिल्म झुंड, आलिया भट्ट की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी, प्रभास की फिल्म राधे श्याम, अनुपम खेर की फिल्म the Kashmir file और अक्षय कुमार की फिल्म bachchan pandey के अब तक के टोटल Box Office Collection के बारे में। तो आप भी इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट की जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं सुमित के राव, Rawel Ji Media में आपका स्वागत करता हूँ। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करें आलिया भट्ट की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी की, तो इस फिल्म में आलिया भट्ट के साथ शांतनु महेश्वरी, अजय देवगन, विजय राज नजर आए हैं। वहीं दोस्तों, इस फिल्म को संजय लीला भंसाली ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म का बजट सत्तर करोड़ रुपए का है और इस फिल्म की स्टोरी पब्लिक को बहुत पसंद आ रही है, जिस वजह से इस फिल्म को पब्लिक की तरफ से फोर स्टार का रिव्यू मिला है और इस फिल्म को रिलीज हुए आज इक्कीस दिन हो चुके हैं। तो अब बात करें इस फिल्म के Box Office Collection की, तो यह फिल्म आज एक करोड़ रुपए का कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म के शुरुआती इक्कीस दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है एक सौ तेईस करोड़ बाईस लाख रुपए का, तो वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का। अब दोस्तों बात करें प्रभास की फिल्म राधे श्याम की, तो इस फिल्म में प्रभास के साथ लीड रोल में पूजा हेगड़े नजर आई हैं। वहीं इस फिल्म को डायरेक्ट किया है राधा कृष्ण कुमार ने और इस फिल्म का बजट तीन सौ पचास करोड़ रुपए का है। वहीं इस फिल्म की स्टोरी पब्लिक को कुछ खास पसंद नहीं आई है, जिस वजह से इस फिल्म को पब्लिक की तरफ से थ्री स्टार का रिव्यू मिला है। वहीं दोस्तों, इस फिल्म को रिलीज हुए आज सात दिन हो चुके हैं। अब बात करें इस फिल्म के Box Office Collection की, तो यह फिल्म आज हिंदी वर्जन में नब्बे लाख रुपए का, तो वहीं इंडिया नेट कलेक्शन एक करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म के शुरुआती चार दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है एक सौ तीन करोड़ अठहत्तर लाख रुपए का, वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है दो सौ करोड़ दो लाख रुपए का। अब दोस्तों बात करें अनुपम खेर की फिल्म the Kashmir file की, तो इस फिल्म में अनुपम खेर के साथ मिथुन चक्रवर्ती, दर्शन कुमार नजर आए हैं। वहीं इस फिल्म को विवेक अग्निहोत्री ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म का बजट बीस करोड़ रुपए का है। वहीं इस फिल्म की स्टोरी ने सभी का दिल जीत लिया है, जिस वजह से इस फिल्म को पब्लिक की तरफ से फाइव स्टार का रिव्यू मिला है। वहीं इस फिल्म को रिलीज हुए आज सात दिन हो चुके हैं। तो अब बात करें इस फिल्म के Box Office Collection की, तो यह फिल्म आज इक्कीस करोड़ रुपए का शानदार कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म के शुरुआती सात दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है सौ करोड़ तिरपन लाख रुपए का, वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है एक सौ बाईस करोड़ अस्सी लाख रुपए का। अब दोस्तों बात करें बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन सर की फिल्म झुंड की, तो इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ रिंकू राजगुरु, आकाश थोसारी नजर आए हैं। वहीं इस फिल्म को नागराज मंजुले सर ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म का बजट बाईस करोड़ रुपए का है। वहीं इस फिल्म की स्टोरी रियल है, जिस वजह से पब्लिक इस फिल्म को काफी पसंद कर रही है। दोस्तों इस फिल्म को पब्लिक की तरफ से थ्री पॉइंट फाइव स्टार का रिव्यू मिला है। वहीं दोस्तों, इस फिल्म को रिलीज हुए आज चौदह दिन हो चुके हैं। तो अब बात करें इस फिल्म के Box Office Collection की, तो यह फिल्म आज पच्चीस लाख रुपए का कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म के शुरुआती चौदह दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है चौदह करोड़ इकहत्तर लाख रुपए का, वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है तेईस करोड़ नब्बे लाख रुपए का। वहीं दोस्तों लास्ट में बात करें अक्षय कुमार की फिल्म bachchan pandey की, तो इस फिल्म में अक्षय कुमार के साथ लीड रोल में कृति सेनन, जैकलिन फर्नांडिस, अरशद वारसी नजर आए हैं। वहीं दोस्तों इस फिल्म को फरहाद सामजी ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म का बजट एक सौ तीस करोड़ रुपए का है और इस फिल्म को देखने के लिए पब्लिक काफी ज्यादा एक्साइटेड है, जिस वजह से यह फिल्म रिकॉर्ड तोड़ एडवांस बुकिंग कर चुकी है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म को 18 मार्च को रिलीज किया जाएगा। अब दोस्तों बात करें इस फिल्म के एडवांस बुकिंग की तो यह फिल्म अपने पहले दिन 17 करोड़ 20 लाख रुपए का कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म के अब तक के एडवांस बुकिंग की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन 17 करोड़ 20 लाख रुपए का, वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 25 करोड़ 34 लाख रुपए का कर चुकी है। तो दोस्तों ये थे इन सभी फिल्मों के Box Office Collection की रिपोर्ट। तो दोस्तों आपको बता दें कि इन सभी फिल्मों में से आज the Kashmir file ने बाजी मारी है। तो दोस्तों आपने इन सभी फिल्मों में से कौन कौन सी फिल्म देख लिया है हमें नीचे कमेंट्स कर जरूर बताइए और साथ ही यह भी बताइएगा कि आप अक्षय कुमार की फिल्म bachchan pandey को देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं। और आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप भी ऐसी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट की जानकारी लेना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।